हेलो साथियों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं मनोज जोशी अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Manoj M L T. तो साथियों, आज हम बात करने वाले हैं uttarakhand में जो मेडिकल lab technologist टेक्नोलॉजिस्ट का एग्ज़ाम हुआ था, उसका जो question paper था उसमें से हम एमसीक्यूज को कवर कर रहे थे। तो अभी तक का हमने पचहत्तर क्वेश्चंस को कवर कर लिया है, बाकी जो पच्चीस क्वेश्चन हैं उनको हम देखने वाले हैं। तो वीडियो में बने रहें। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बगल में जो बेल आइकन है उसे जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो साथियों, हमारा जो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव है वो है, सॉरी सेवेंटी सिक्स वो है, which reagent is not routinely use to preserve tissue in life like manner. ठीक है, जो हम रूटीनली इनमें से आपके ऑप्शन है, इनमें से हम कौन सा जो प्रिजर्वेटिव है उसका इस्तेमाल नहीं करते हम रूटीन रूटीनली। तो आपको बताना है किस प्रिजर्वेटिव का हम रूटीनली इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो आपके ऑप्शन है, ए ऑप्शन आपका फॉर्मिक एसिड, बी ऑप्शन है जेंक जेंकर्स फ्लूइड, सी ऑप्शन आपका forty percent formaldehyde dissolve in water और डी ऑप्शन है आपका टेन परसेंट फॉर्मेलिन। तो हम इनमें से जिस प्रिजर्वेटिव का रूटीनली इस्तेमाल नहीं करते टिश्यूज़ के प्रिजर्वेशन के लिए, तो वो है आपका option number A formic acid. ठीक है, बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Fixation is important in tissue processing because it, आपको बताना है कि फिक्सेशन क्यों ज़रूरी है टिश्यू टिश्यू प्रोसेसिंग के लिए। तो आपके ऑप्शन है, ये ऑप्शन है प्रिवेंट और cell morphology changes and shrinkage. ठीक है, बी ऑप्शन है आपका allows tissues to be examined in the life like condition और सी ऑप्शन है फैसिलिटेट the staining process और बी डी ऑप्शन है आपका ऑल ऑफ the above. तो आपका जो भी इसमें आपके ऑप्शन है इनमें से सारे ऑप्शन आपके सही है। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी ऑप्शन, डी ऑप्शन जो कि है ऑल ऑफ the above. ठीक है, बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number seventy eight, an automated haematology cell counter uses the principle of, जो हम automated haemato haematological cell counter use करते हैं अपनी लेबोरेटरी में, उसका जो प्रिंसिपल होता है किस बेस पर वो कार्य करता है ये आपको बताना है। तो आपके ऑप्शन है, ए ऑप्शन है diffusion colour diffusion colour absorption changes, B option है high frequency sound wave, C option है change in cell electrical current, D option है लाइट वेव स्कैटरिंग। ठीक है, तो जो आपका राइट आंसर है दोस्तों, जो हमारा जो हमारा ऑटोमेटेड हेमेटोलॉजी सेल काउंटर हम जो इस्तेमाल करते हैं उसका जो प्रिंसिपल होता है वो लाइट वेव स्कैटरिंग उसका प्रिंसिपल होता है, ठीक है, इस मेथड पे वो काम करता है, ठीक है। तो आपका जो डी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। बढ़ते अपने seventeen question number seventy nine, which type of media required special growth factor. वो कौन से टाइप का मीडिया है जिसमें हम बैक्टीरिया के स्पेशल ग्रोथ के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो इनमें है आपका ऑप्शन है, ए ऑप्शन है in enriched media, B option है ट्रांसपोर्ट मीडिया, सी ऑप्शन है डिफरेंशियल मीडिया, डी ऑप्शन है आपका सिंपल मीडिया। तो साथियों जो आपका राइट आंसर है वो है आपका इनरिच्ड मीडिया, ठीक है। इनरिच्ड मीडिया का हम इस्तेमाल करते हैं स्पेशल ग्रोथ फैक्टर के लिए, ठीक है। तो अगला हमारा जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटी, उसको हम देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, formal citrate solution is use as a diluting fluid for counting of. जो फॉर्मल सिट्रेट सॉल्यूशन हम इस्तेमाल करते हैं वो किस चीज़ के डाइल्यूटिंग किस चीज़ के, के डाइल्यूटिंग फ्लूइड के रूप में हम इस्तेमाल करते हैं, ये आपको बताना है। कौन से टेस्ट में हम उसको इस्तेमाल करते हैं, किस चीज़ की काउंटिंग के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है, ए ऑप्शन आपका R B C, B B option है W B C, C option आपका प्लेटलेट और डी ऑप्शन आपका नन ऑफ the above, ठीक है। तो जो हम फॉर्मल सिट्रेट सॉल्यूशन का इस्तेमाल करते हैं अपनी लेबोरेटरी में, वो हम करते हैं आर बी सीज के काउंटिंग के लिए। तो आर बी सी काउंट के लिए हम फॉर्मल सिट्रेट सॉल्यूशन का इस्तेमाल करते हैं। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ए ऑप्शन है, ठीक है। तो साथियों आज के लिए बस इतना ही, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है तो आप लोग भी बोर हो जाते हैं, तो इसलिए हम छोटे छोटे पार्ट्स में हम इसको लेके आ रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।